नमस्ते ट्रंप, नमस्ते ट्रंप, नमस्ते India US friendship.
Modi Trump की दोस्ती क्या दुश्मनों पर भारी पड़ेगी?
A great champion of India, my true friend, Prime Minister Modi.
America का साथ क्या भारत को बनाएगा विकसित देश?
My friend, India's friend Mister Donald Trump. हम सब खड़े होकर के नमस्ते ट्रंप।
पाकिस्तान और उसके आका चीन का क्या होगा हाल?
God bless India. God bless the United States of America. We love you. We love you, India, very much.
क्या कहती है मोदी बनाम ट्रंप की कुंडली? बता रहे हैं ज्योतिषाचार्य Mayank Sharma जी, वो भी सिर्फ Dharm Gyan पर।
नमस्कार, Dharm Gyan में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कविता राणा और मेरे साथ मौजूद है हमेशा की तरह जाने माने ज्योतिषाचार्य Mayank Sharma जी।
धन्यवाद कविता और Dharm Gyan के सभी दर्शकों को आचार्य Mayank Sharma की ओर से बहुत बहुत नमस्कार।
आज हम दुनिया के दो ताकतवर शख्सियतों की कुंडली का विश्लेषण करने जा रहे हैं। एक तरफ हमारे देश के प्रधानमंत्री पीएम मोदी जी हैं और दूसरी तरफ अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप हैं। एक तरफ पीएम मोदी हैं जो सबका साथ, सबका विकास और सबको साथ लेकर चलने वाले व्यक्ति हैं और दूसरी तरफ डोनाल्ड ट्रंप हैं, अमेरिका दुनिया का सबसे ताकतवर मुल्क।
जी।
तो ऐसे में आखिरकार दो ताकतवर मुल्कों के राष्ट्राध्यक्षों की कुंडली क्या कुछ कहती है, भारत के विकास में अमेरिका उसका कितना साथ देगा और भारत के साथ अमेरिका आखिरकार कब तक खड़ा रहेगा और अमेरिका से भारत को कितना बड़ा फायदा भविष्य में हो सकता है, इसी को लेकर आज हम बात करेंगे। ग्रहों में, ग्रहों के चलते भारत और अमेरिका के रिश्ते कौन सी करवट लेंगे, आइए जानते हैं मयंक जी से।
जी बिल्कुल।
मयंक जी, मैं ये सबसे पहले जानना चाहती हूँ कि जब जब पीएम मोदी की बात आती है तो अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की भी आती है, क्योंकि बीते कुछ सालों में भारत और अमेरिका के रिश्ते काफ़ी क्लोज आए हैं, बहुत बड़े हैं, बहुत मधुर संबंध बने हैं, काफ़ी मजबूत आए हैं।
बिल्कुल।
और ऐसे में जानना चाहती हूँ कि डोनाल्ड ट्रंप की कुंडली में वो कौन-कौन से ग्रह नक्षत्र हैं जो उनकी और पीएम मोदी की दोस्ती को मजबूत करते हैं?
देखिए, इस समय दोनों की कुंडली पर नज़र डालनी बहुत ज़रूरी होगी और हम पहले चर्चा करेंगे डोनाल्ड ट्रंप जी की कुंडली पर कि आखिर उनकी कुंडली में ऐसी क्या बात है कि उनकी मोदी जी के साथ बहुत अच्छी मित्रता हो रही है।
हम्म। जी। हम्म।
वैसे तो कहा जाता है कि जो भी व्यक्ति, जो भी शख्स मोदी जी से मिल लेता है वो उनका मुरीद हो जाता है और ये बात बड़े देशों के नेता मान भी चुके हैं राष्ट्राध्यक्ष कि मोदी एक महान नेता है और कुछ बात है उनके अंदर।
जी। बिल्कुल।
लेकिन अगर कोई सामने वाला लीडर भी मोदी के लिए बहुत ज़्यादा दोस्ती दिखाए, बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करे और आदर करे, तो ये बात और भी बड़ी हो जाती है। अगर हम दोनों की कुंडली पर नज़र डालें तो सबसे पहले दोनों का ही वृश्चिक राशि है, दोनों की राशि एक है जो हमने चार्ट में देखा है।
हम्म।
और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि दोनों के ही लगन में मंगल है, यानी कि दोनों का काम करने का तरीका बहुत ज़बरदस्त है, दोनों ही अनुशासन प्रिय हैं, दोनों ही गलत चीज़ों को बर्दाश्त नहीं करते, भ्रष्टाचार, आतंकवाद और जितनी भी बड़ी समस्या हैं उस दोनों जो ये अध्यक्ष हैं एक साथ आकर खड़े हैं और एक दूसरे को सपोर्ट करने को तैयार हैं।
हम्म। जी।
तो इन दोनों की मित्रता के बाद हमने देखा है कि भारत और अमेरिका के संबंधों में एक नया एक एक नया अध्याय खुल गया है, एक नया चैप्टर लिखा जा रहा है दोस्ती का, रिश्तों की मजबूती का और दोनों देशों के काम कारोबार को लेके भी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ट्रंप की कुंडली जो है बड़ी पावरफुल है और मोदी को बिल्कुल सूट कर रही है। अगर ट्रंप कुछ कहना चाहेंगे तो मोदी इसको ज़रूर करेंगे, अगर मोदी कुछ बोलेंगे तो ट्रंप भी वो बिना करे नहीं रह सकते। ये कुछ स्थिति बन रही है।
हम्म।
ट्रंप की कुंडली में लगन में मंगल है, चतुर्थ भाव में चंद्रमा केतु के साथ है और इनके एकादश भाव में बुध बैठे हैं, दशम में सूर्य और राहु हैं और बारहवें घर में शुक्र और शनि का इनका योग बना हुआ है।
जी।
तो कुंडली में ग्रह इनके बहुत पावरफुल है। देखिए 2017 से इनको बृहस्पति की दशा शुरू हुई है, वो इनके लिए बहुत ही एक नया अध्याय लिखने जा रही है, एक नया इतिहास रचने वाले हैं ट्रंप।
हम्म।
और अभी उनको बृहस्पति में शनि चल रहा है, शनि बारहवें घर में बैठे हैं, तो बारहवें घर में शनि जब बैठते हैं तो थोड़ा सा परेशानी, टेंशन देते हैं। तो देखिए अमेरिका में इस समय थोड़ा सा ये वायरस कुछ ज़्यादा फैल रहा है, परेशानी हो रही है, वहाँ की जो घरेलू समस्याएं हैं वो भी इस समय काफ़ी हावी होती हुई नज़र आ रही है।
जी।
और ये जो ग्रह स्थिति बन रही है नवंबर में ये चेंज हो रही है। नवंबर में मोदी के ऊपर से शनि हट जाएंगे
जी।
और उसके बाद जो है वो बहुत ही शुभ स्थिति बन जाएगी, यानी कि बुध की अंतर्दशा शुरू हो जाएगी, वो बहुत ही शुभ रहेगी मोदी के लिए, इस ट्रंप के लिए, और काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होने वाली है।
जी।
चाहे अमेरिका की विदेश नीति हो, चाहे अमेरिका के फ़ायदे की बात हो, चाहे भारत के रिश्तों में मजबूती की बात हो, तो ये फ़ायदेमंद साबित होने वाली है दोनों देशों के लिए।
हम्म।
मयंक जी, जब पीएम मोदी अमेरिका जाते हैं तो वह वहाँ पे हाउडी मोदी में मोदी की जय जयकार होती है, और जब डोनाल्ड ट्रंप भारत आते हैं तो केम छो ट्रंप में डोनाल्ड ट्रंप की जय जयकार होती है, और दोनों राष्ट्राध्यक्षों के बीच में एक गजब की गर्मजोशी देखी गई है। तो मैं ये जानना चाहती हूँ कि पीएम मोदी और डोनाल्ड ट्रंप के कार्यकाल में आखिरकार भारत के जो रिश्ते हैं जो इतने नज़दीक आए हैं, इसको लेकर आगे इनका भविष्य क्या कहता है, कितना लॉन्ग लास्टिंग रहेंगे ये रिश्ते?
देखिए देखिए ये आ, ये जो समझौते इस दौरान हो रहे हैं ये दूरगामी परिणाम इसके देखने को मिलेंगे और बहुत ही शुभ रहेगा दोनों देशों के लिए।
हम्म।
दोनों देशों के रिश्तों में मजबूती आएगी और काफ़ी फ़ायदा भी होता हुआ नज़र आ रहा है आने वाले समय में।
हम्म।
तो कुल मिलाकर दोनों देशों के लिए ये सौदे फ़ायदेमंद रहेंगे और आने वाले जो रिश्ते हैं वो और भी मधुर रहेंगे और भी मजबूती उसमें आती भी नज़र आ रही है।
और शायद यही वजह है कि जब भारत की चीन से तनातनी बढ़ी तो एक दोस्त के नाते डोनाल्ड ट्रंप हमेशा पीएम मोदी के साथ खड़े रहे, और अब तो खुलकर डोनाल्ड ट्रंप ने साफ कर दिया है कि जो भी हो हम भारत के साथ खड़े रहेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो क्या लगता है चीन से मुकाबला करने के लिए क्या हमेशा अमेरिका भारत का साथ देगा, पीएम मोदी के साथ खड़े रहेंगे डोनाल्ड ट्रंप?
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल, देखिए वो इस समय मोदी जिस तरीके से उनके सामने बात रखेंगे और जो परेशानियाँ अमेरिका को झेलनी पड़ी हैं, दोनों चीज़ों देखकर ग्रह नक्षत्रों के अनुसार जो बृहस्पति की दशा जो इस समय चल रही है वो बहुत ही शुभ है और मोदी जी को चंद्रमा की दशा है, तो दोनों को ही शुभ दशा चल रही है और दोनों ही एक साथ आगे मिलकर बढ़कर काम करेंगे और मोदी जो कहेंगे वो ट्रंप उसको मानेंगे और जो ट्रंप कहेंगे वो मोदी मानेंगे।
हम्म। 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 हम्म।
एक दूसरे के साथ मिलकर ये China को बिल्कुल पूरी तरीके से पछाड़ेंगे और उसको आगे बढ़ने का मौका नहीं देंगे।
लेकिन अगर बात करें हम अमेरिका के आंतरिक मामलों की, जिस तरह से जॉर्ज फ्लॉयड की मौत के बाद वहाँ पे लाइव्स मैटर का अभियान चला और जिसके चलते कई बार कई मुद्दों को लेकर डोनाल्ड ट्रंप भी आलोचकों के निशाने पर आए, उनकी खूब आलोचना हुई उनके मुल्क में।
जी।
तो मैं जानना चाहती हूँ, अभी हाल ही में कुछ ही महीने बचे हैं अमेरिका के प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस में, तो क्या लगता है आपको उनके डोनाल्ड ट्रंप की जीतने की संभावना है या नहीं? क्योंकि कई बार ये आवाज़ उठी है कि जैसे भारत में जब मोदी सरकार आई थी तो था कि अब की बार मोदी सरकार, तो वहाँ पे भी आवाज़ उठती कि अब की बार डोनाल्ड ट्रंप की सरकार, क्या लगता है इस बार?
जी, बिल्कुल। जी। देखिए, इस बार जो हालात बन रहे हैं इनकी कुंडली में बुध की दशा शुरू हो रही है, यानी गुरु में बुध लग जाएंगे नवंबर से ही, और चुनाव के बाद जो है वो फैसला जो है ट्रंप के पक्ष में फिर से आएगा, यानी कि ट्रंप एक बार फिर से, डोनाल्ड ट्रंप जो है अमेरिका के राष्ट्रपति बनेंगे।
हम्म। जी।
ऐसे कुछ ग्रह नक्षत्र उनके बताते हुए नजर आ रहे हैं। आने वाला समय उन्हीं का रहेगा और ट्रंप के आने से दोनों देशों के रिश्तों में और मजबूती आएगी और दोनों ही विश्व जो है, दोनों ही राष्ट्र जो है विश्व में एक नए रूप को जन्म देंगे, कुछ नई नीतियां बनाई जाएंगी विश्व को लेके, बड़ा परिवर्तन आएगा।
हम्म। हम्म।
बड़ी बड़ी चीज़ों में भारत की दावेदारी, भारत की आ, हम कहते हैं कि हिस्सेदारी आने वाले समय में रहेगी।
जी।
तो इन दोनों की दोस्ती का असली फ़ायदा भारत को ज़्यादा मिलेगा।
चलिए, तो ये थे हमारे साथ Mayank Sharma जी, जिनके साथ आज हमने ये डिस्कस किया कि आखिरकार पीएम मोदी की कुंडली और Donald Trump की कुंडली आपस में कितनी मेल खाती है और इन दोनों शख्सियतों की जो दोस्ती है वो भारत और अमेरिका के रिश्तों को कितना मजबूत करेगी भविष्य में, और जो दुश्मन देश हैं जैसे कि चीन और पाकिस्तान जो हर भारत की राह में हमेशा रोड़े अटकाते रहते हैं, आखिरकार उनको क्या कुछ सबक सिखाएगी। इसी के साथ मुझे और Mayank Sharma जी को दीजिए इजाज़त। लेकिन जाते जाते मैं अपने दर्शकों को ये याद हमेशा दिलाती हूँ कि अगर आपको भी अपने कुंडली का विश्लेषण करवाना है, घर के वास्तु से संबंधित कोई सवाल है, कोई परेशानी है, तो बेझिझक स्क्रीन पर दिख रहे इस नंबर के ज़रिए आप Mayank Sharma जी से डायरेक्ट संपर्क कर सकते हैं।
बिल्कुल।
आपकी हर समस्या का समाधान आपको उन्हीं से मिल जाएगा। इसी के साथ हम दोनों को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
आज आप उस भूमि पर है जहां पांच हजार साल पुराना प्लांट सिटी धोला धोलावीरा रहा है और इतना ही पुराना लोथल सी पोर्ट भी रहा है। आज आप उस साबरमती नदी के तट पर है जिसका भारत की आजादी में अहम स्थान रहा है। आज आप विविधता से भरे उस भारत में हैं जहां सैकड़ों भाषाएं बोली जाती हैं, सैकड़ों तरह के परिधान हैं, सैकड़ों तरह के खान-पान है, अनेकों पंथ और समुदाय है। हमारी ये रिच डाइवर्सिटी, डाइवर्सिटी में यूनिटी और यूनिटी की वाइब्रेंसी भारत और अमेरिका के बीच मजबूत रिश्ते का बहुत बड़ा आधार है।